आज के हमारे इस कारेकर्ण के अंदर कि मुख्य नायक और सिक्किन के आदर नियर राजपाल भाई साफ मैं भी कहा हुआ है भाई साफ ओम जिन माठी हमारे करम शीर और विकास के लिए सतत्य प्रहत्म शीर मानि मुख्य मंत्री शी भज़डाल जी शर्मा हमारे प्रिदेश के अध्यक्ष मदन जी राठोड यहां के यह समझ के आया मदन जी की अब तूरे दिन दिन में काम होंगे है के बुझ और इस राषार के अध्या नीश्क्रार में किक अध्यक्षव और मेन बुझभर इस डास सबाख में प्रभान अध्यक्ष पूर्प बिर्सकर की रूक में अभी जना रहें स्पीकर घम्टीनिय वासुदेजह जी जिरिक ईवाशूदेफ्चे सुम्री रिओक क्मारी जी हमारे गुटर्थ और करते जकी मंत्री डॉक्र राजमरतन सिंग जी, हमारे सांसर्थ, मन्जू जी और गाव साथ आमरस की बात बहुत दिन के ऐसा description तो मैंने अभी तक सुना भी है मुझे छोड़ दिया ऐसलिए आपको इदब से हामे सियाद आगे वो आपको रहना साथ है जी समझ में आती है कि दिमाग की अगर से क्या निकन नहां की तो अमारो आदम्ही तो आदम्ही है गर्चां की तिवारी मैं अंदर इस समझ नम्य आया किंot मैं मंच में आवाज सुनी मैं आथा आवाज तो पहरे सुनी दी familiar एसा हमारा कुई मंची नहीं ए जिसमें उसमें समय प्लेने वाले राजिन जी राजिन जी और आपके साथ ने जो इस अभीनंदन नाविक अभीनंदन को जिस समिती में इतना सफर बनाने का काम किया है आपको और उन सबको मैं हम सब के और से बहुत-बहुत भीना देना चाहिती है कि वाकिन में हैं आप सब पर तक पहुँचें सब को फोन किया और सब को यहां बुलाने के लिए निमतरन भी आप लोगों ने दिया आज ये परिवार जो यहां बैठा हुआ है इसके चोटी से शुरुवात होते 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 आज इतना विरात रूप हमारे राजस्तान के अंदर उसने ले लिया है वो यह सब जो आप यहां मज़ बैटी हुए हमारे ओम जी भाई साथ बैर उसन साथ और उनके साथ के सब लोग जिन में से कई यहां बैठे हुए है उनको सब को मैं धन्यवाद देना चाहूंगी कि बहाते जनता पार्टी को बढ़ाने का काम यहां तक लाने का काम आप लोग सब ने मिल के किया यह रामचर जी आपने इंको सब को बुलाया सब को एके को और अपने गूर के साथ सब को बुलाने का काम किया उसके लिए आप तो बहुत धन्यवाद हमारे पूल प्रदेश अधिक्ष शियारों जी चतुर्वेदी जी और अशोग परणामी जी और अभी अभी हमारे साथी थे शिसी पी जोशी जी इन तीनों का भी हमारा धन्यवाद की बहाती बंता पार्टी को आप लेंगे अच्छी तरह से मजबूती देने का काम आप लोग ने किया है नाकी कुक महापोर्ष उनीची कर्णाबच अभी नंदन सम्हारों के अंदर जो यहां आए हैं सबी लोग जो पधारें होएं हमारे परिवार के भाई बहें कार्टा और सब साथी को यहां आ रहे हैं सब का हम यहां स्वागत करते हैं ओम जी वाई साफ का मैं हम सब की और से हां स्मागत करना चाहोंगी और मैं साथ साह उनका अभिनंदर की हां करना चाहोंगी यह आपकी योक्यता का परिणाम है के आपको इतनी बड़ी जुम्मेदारी यहां मेरी है और यह सिर्फ हमारे लिए मेही हम लोग तो है ही है हमको बहुत अच्छा लगता है परन्तु यह पूरे राजस्थान के लिए एक गौरफ की बात है आप वह से बैखे जो कभार्व जीन ने यहां तक ले जाने का काम किया और हम उनको अभार देना चाहते हैं हम सब की और से अभार रेक्ट करना चाहते हैं कि उन्होंने आपको राजस्थान बनाने का काम हम सब की यहां आपका काम देखकर की वहां तक ले जाने का काम किया है आपकी जो राजस्थान जीवन हैं उतरी से कामियात ही रही है पर लेकिक करके समलोंगों ने अपनी कहानियां दूर सब करें रखने का काम किया है वैसर सब में उन कहानियों पर नहीं जाऊनीया नहीं नहीं है मुझे मालू है कि बहुत सक्ति के साथ काम करते थे और मुझे याद है कि जब 2008 के अंदर राजिस्तान में आप अदेशी दर्च बने तो उससमेर में मुख्यमंत्री की तो बहुत सारे लोगों ने कहा है हमारा तो आपका था वहरोजिंटी की वज़े से आप से मिलना मिलाना गुता था परिफुबहा जीसे नोग घोचते हैं सब लोग अच्छे रोब बोटे को नहीं है तुछ लोगों ने आके मेने का मुने का कि मारी बढ़कर बाद मी है आके यहां आरे हैं दर्ब मिराज के हैं और आप लोग को आपको इतना आसाती होने वाला है तो मैं आप लोग सबको यह क तो मुझे तो यह मैसूस हुआ कि उपर उपर से बहुत बरम दिखाएं देते हैं पहंदू अंदर अंदर से बहुत नरम आदमी है और जब आपका साथ वह आदमी देता है तो पूरी तरह से साथ निभाने वाला आदमी है यह महुत सब्सक्राइब करता है तो किसी से कुछे कुछे में जही आप बताए दिया राजे निभाने बता दिया कि उनका नाम कैसे आगया बंसी बंदर में जब साथ देते हैं तो छोड़ते देते हैं तो पूरी है यह मातु साथ के जोगेता और इनकी समर्पण का एक नतीजा है जिसकी वज़े से गुजरात में, मद्यप्रदेश में, चत्तीस गड़ में और उत्राखंड में उनको प्रभारी बनाये लोगों का इनकी उपर हमारे पार्टी के पुशीश देते था उनका एक उपर पुटा भरोसा था कि हम किसी भी स्टेट में इनको भेजेंगे तो जो जैसे पार्टी चाहती है वहां के चिंत्र में उसी तरह की का रिजर्ट लाने का वो काम करेंगे हो दोब करेंगे वार्टी चंत्र पार्टी के राष्टी महामंद्री रहे हमारी राष्टी उपाध्यक्ष रहे और विरान समा चुनाव से पहले आपको याद होगा हूं कि आम धारना थी, आपको मिले भी थे और आम धारना थी, कि इनको बेजा जा रहा है वहाँ चतीस गड़, चतीस गड़ में होना जाना कुछ नहीं है सब को बादो में कि क्या स्कती हो रही है वहाँ, तो हमने कहा उनको कि असंभब बात है, आप ऐसे चतीस गड़ में जाके कमन खिलाया और असंभब आपके, उसको संभब करके दिखाए, यह एक इनके साथ प्रॉम्लम है, क्योंकि क्या है कि अगर हमके सामने चैलेंज दो तो चैलेंज को लेने का काम उनकी करेंगे ही करेंगे, और उसको पूरा करके जमी पे लाने का काम करेंगे, वो कई जगे के उपर उन्होंने दिखाने का काम कर गिया था आप सब को मालूम है कि ये और लिस सब दोगों ने कहा भी है कि ये मोजी जी के करीब हैं और इसका कारण है कि वो गुजरात गए वहां प्रभारी बन की और वहां आपने जाके उस संगठिन को टाकत तेने का काम किया उस चुनाम है आपने बहुत अच्छी तरह से वहां की परिस्थिती को मजबूत बनाने का काम किया मैं यह नहीं कह रही कि वहां मने ऐसी परिस्थिती थी भी नहीं तो जीतने का था बदर तो जिस तरह से आपने विवस्थित करा के और उसको लड़ाने का काम किया मैं समझते हैं गुजरात के अंदर भी आपका बहुत अच्छी गुमिकार निभाने का अताम आपने वहाँ किया है यहां सब लोग यह सोचते है कि कोई राज़ेबाल बन जाता है तो वह रबर स्टैंट में जाता है क्या बोलते हैं दास्तार उसके अंदर आयन फिस्ट सब लोग चुश्पी कि प्लावेशार जैसे कुछ भी करवा दो यह बैठी हुए है परन्तु यह है आयन फिस्ट इन बेल्विट गलव और जैसे जो भी गुल्सवारी करता है अगर अच्छा करता है लगां परक्रक करता है मुक्त है, चाबक लगा देता है गोची स्पूरिय हुए, तो भूड़ा शहीं तरह के से चलता है वuk वएसे दोड़ता है जैसे वह चलना की कोशिश करते हूं तिये लगाना में तहीं तहीं जानते है चाबक लगाना भी जानते है और मैं समझते हूं कि जहां बो जा रहे हैं वहां वो रवर सहप पर के नहीं परंदु आइंसिस्ट पर के अपना काम करने में अब कॉन्सिटूशन में राज्यपाल की जो अधिकार होते हैं उसका जड़ा विस्तार से उलिख है यह आर्टिकर 200 है संविधार के अंदर जिसमें वो कहते हैं कि बताते हैं कि राज्यपाल की क्या-क्या अधिकार होते हैं तो विदेग को मंजूरी दे सकते हैं विदेग को रोक सकते हैं और उस विदेग को राश्टती की विचार के लिए उस रक्षित भी रख सकते हैं तीन काम कर सकते हैं उनके हाथों के द्वारा ही निकलता है कोई भी बेल हाउस में से जब निकलता है तो वो रोक भी सकते हैं और पास भी करवा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट में ये कहा है कि अगर किसी विदेग को रोका जाता है तो वो constitutional अधिकार है किसी भी governor का किसी भी राजवार की तो आपको यहां याद होगा कि राजवस्तान में जब पिछल कॉंगरेस की सरकार ने विदान सभा के अंदर एक सत्र एकत्तिक जुलाए 2020 तब वो बुलाना चाह रहे थे इसके लिए उन्होंने तीन बात रस्ता भीजा गवर्ण साहर पास लेकिन माह महीं मिराजपाल जब थे कलराजी मिश्र उन्होंने उसको वापिस लोटा दिया बाद में वोही सत्र जब राजपाल जी ने चाहा उनकी अनुमती के साथ 14 अगस्त को हुआ इसी तरह एक वो अधिवक्ता कल्यान कोश बैठे हैं सामने में ने कुछी हुआ है सनशोधन विदेक जो था वो साथ माई 2020 को विदान सभा में पारित हुआ और 24 मार्च को राजपाल के पास अनुमोधन के लिए गया तो राजपाल ने उस विदे को वापिस लोटा दिया आफ्टर पैसिज जो विदान सभा से पास होने के बाद भी उनके पास इतनी पावर है कि वो रोक सकते हैं अगर वो समझते हैं कि वो को नहीं करना है राजपाल भले ही मंत्री परिशद के सलह से काम करें पर आर्टिकल 166.2 के अनुसार राजपाल का निर्ने ही लास्ट निर्ने होता है तो वो जो भी करेंगे वो लास्ट निर्ने है आर्टिकल 356 में राजपाल की शिफारिश पर किसी भी बहुमत वाले राज सरकार को निलंबे तक करना है किसी कारण की वज़े से तो वो कर भी सकते हैं और राष्टपति शासन को लागू कर सकते हैं और उस प्रदेश के अंदर सरकार का पूर्ण अधिकार उनके हाथ में भी चला जा सकता है तो आप जब ये सब बातों को सुनते हैं तो आप समझ सकते हैं कि गवणर के पावर हमारे राजपाल महमाहिम के पावर कोई कम नहीं है ये राजपाल इसलिए शक्ति रहत नहीं शक्ति सहित है इस चीज़ को हम लोगों को ध्यान देखने की ज़रूरत है और आप जो गए हो अभी जब भी राजपाल की बात करते हैं और राजपाल पर हमने कहा इसलिए जरूरी है कि जरा सब लोगों के जहान में यह लाया जाए कि पावर्स कितनी है और अगर वो उस यूज करना चाहे तो कितनी पावर्फुल बात बन सकती है मैं यह नहीं कह रही हूँ कि सब्दूर करने की जरूरत है परंतू राजपाल का कॉंसेप्ट उस वक्त हुआ जब देश की आजादी के दो साल के बाद अमेरिका में जो उठी हुई थी फेडरिलिस्म की बात उसकी आवास को दुनिया भर में सभी जो डेमोक्राटिक देश थे वो उसके बारे में सोचने लगे वो उस विवस्था का नाम है ये फेडरिलिस्म जिसमें केंदर और राज सरकार के जो बीच अधिकारों का बटवारा होता है कैसे होता है और कितना कैसे होना चाहिए वो डिसाइड होता है ये फैसला किया गया कि देश में राष्ट पती वैसे ही राज में राजपाल ये अगर हो जाता है तो उसका फाइदा गवर्नर गवर्निंग का मतलब गवर्नर गवर्निंग करेगा इसले राजपाल किसी भी राज़ का सबसे महतवपूर्ण और सबसे शक्ति-शाली ये पद है और आज हमारे बीच में आज हमारे बीच में ये शक्ति-शाली व्यक्तित्व बैठा हुआ है मैं इसलिए आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि ये हमारे बीच में से गया हुआ व्यक्ति आज उस पद तक पहुँचने का काम किया है मैं समझती हूँ कि धन्यवाद हमारे प्रधान मंत्री जी को जिनोंने कारकर्ता से लेके यहां तक लाने का काम हमारे ओम जी माथुर का किया मैं अन्त में इतना ही कहना चाहूंगी कि ये कितनी भी बुलंदियां चू जाएं उनकी एक बहुत बड़ी खूबी है सुनो हम जी यह बहुत बड़ी खूबी है और मजाकनी है यह इतनी बड़ी खूबी है कि आप न हमेशा अपने पैर जमीन पे रखते हो और आपको समझ में है ये बात कि कुतने भी हम उपर चले जाएं ये जमीन नहीं खिसकनी चाहिए अपने पेरों के नीचे से अपने को अपना कॉंटक्ट अपने कार्य करताओं से अपने बहुत सारे लोग जो हमारे प्रशंसक है हमारा साथ देते हैं उनके साथ जुड़े रहने से आज ये हॉल भरा है इसी वज़े से क्योंकि आपने अपने पेरों को धरातल पे रखने का काम किया है और ये असंख्य बहुत सारे लोग जो यहां बैठे हुए हैं वो इसी की वज़े से बैठे हुए हैं नहीं तो क्या होता है भाइसाब ऐसे लोग बहुत सारे हैं ऐसे लोग बहुत सारे हैं जोने पीतल की लोंका ही मिल जाती है न तो वो अपने आपको सराफ मानने लगते हैं तो बहुत हैं पिर बातों सार से आपने को सीख लेनी चाहिए और मैं आज ही कहना चाहूंगी कि चाहत बेशक आस्मा चूने की रखो लेकिन पाउं हमेशा धर्ती पर रखो यह सबसे बड़ी बात है और यह आपने किया है इसलिए सब लोग यहां बैटी हुए हैं सब लोग आप से मिलते है हैं सब लोग आप और वो सही कह रहे थे कौन कि खर्चा चोटा स्टेट है पर खर्चा सबसे बड़ा होगा इसा बात सही है है बहुत सुन्दर आज के अंदर राजस्तान के लोग जाते ही रहेंगे मुझे विश्वास है आप हमको जैसे यहां संभालते थे वहां वहां मैं धन्यवाद देना चाहती हूं आपको और आपके सब साथियों को जिन्होंने इस कारिक्रम को इतने सफल बनाया है और आपने मुझे याद करके मुझे बुलाया इसके लिए आप सब को मेरा बहुत-बहुत धन्यवाद और इस अभिनंदन समारों के अंदर ऐसे व्यक्त को अपना मान के हैं उसके लिए मैं आप सब को बहुत-बहुत धन्यवाद देने करा चाहती हूं भारती जन्ता पार्टी की यही मजबुती है कि हम लोगों ने एक दूसरे की बीच में प्यार बाटा और उस प्यार ने हमेशा हम लोगों को मजबुती देने का काम किया है फ हमेशा हमेशा ही करोगे और हम लोग सब को वहां आने का मौका देकर थोड़ा सा हमाले का मज़ा लेने का भी मौका दोगी बहुत बहुत धरन्नवाद हो